हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं कैबेज मटर की सब्ज़ी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक आलू लिया है जिसे छील लिया है, एक प्याज लिया है इसे भी छील लिया है, दो हरी मिर्च, एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा, आधा कप हरा मटर और आधा किलो कैबेज है जिसको मैंने ऐसे बारीक कट चॉप कर लिया है। अब हम इसको एक पतीले में पानी लेके उसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और नमक के पानी से हम कैबेज को धो के निकालेंगे। कैबेज में काफ़ी बार कीड़े होते हैं जो कि दिखाई नहीं देते हैं, तो इसीलिए हम इसको नमक के पानी से धो के निकालेंगे ताकि जितने भी इसमें कीड़े होंगे वो सारे मर जाएंगे। तो अब हम यहाँ पे जो हमने प्याज लिया है उसको हम चॉप कर लेंगे। इसी तरीके से हम आलू को भी रफली ऐसे थोड़े छोटे-छोटे टुकड़ों में हम कट कर लेंगे और इसी के साथ में हम हरी मिर्च और अदरक को भी हम चॉप कर लेंगे। यहाँ पे मैंने हरे मटर का इस्तेमाल किया है जो कि फ्रेश लिया है मैंने। आप चाहें तो अगर आपके पास हरे मटर नहीं है, हरे मटर का सीज़न नहीं है, तो आप फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमने हमारी सब्जियों को चॉप कर लिया है। अब हम चलते हैं बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले एक गैस पे कढ़ाई गरम करने के लिए रख दिया है। कढ़ाई गरम होते ही हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल गरम होने के साथ में हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और इसी के साथ में आधा छोटा चम्मच राई भी डालेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पे कटे हुए प्याज हम इसमें डालेंगे और इसे हम थोड़ी देर सौटे करेंगे। यहाँ पे प्याज को हम हल्का सा पका लेंगे। प्याज थोड़े से ट्रांसलूसेंट हो जाए तब तक हम इसको पकाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए अदरक और थोड़े से हम करी लीव्स भी इसमें डालेंगे और हरी मिर्च भी डालेंगे इसमें जो हमने काट के रखी थी। अब हम इसको अच्छे से ऐसे चलाएंगे और इसे थोड़ा सा पका लेंगे। लगभग तीन से चार मिनट हम इसे को पकाएंगे। और अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए आलू और इसी के साथ में हम हरे मटर भी डाल देंगे। यहाँ पे हमारे मटर फ्रेश हैं इसीलिए हम अभी डाल रहे हैं ताकि ये थोड़ी देर पक जाए। अगर आपके फ्रोज़न मटर है तो आप कैबेज के साथ में भी डाल सकते हैं। अब हम इसको थोड़ी थोड़ी देर से इसको चलाएंगे और इसको हम ढक्कन लगा के लगभग एक तीन से चार मिनट ढक के पकाएंगे ताकि हमारे जो आलू और मटर हैं वो अच्छे से अंदर से पक जाए।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको ढक के पकाया था। तो यहाँ पे आलू जो है, आलू और मटर जो दोनों भी हमारे पक चुके हैं। यहाँ पे आलू को हमने लगभग एक सेवेंटी परसेंट कुक कर लिया है। तो बाकी जो इसमें कसर है वो हमारा कैबेज के साथ में जब हम पकाएँगे तब पक जाएगा। तो अब हम इसमें डालेंगे कैबेज और इसी के साथ में एक छोटा टमाटर, मैं इसको रफली चॉप किया था, मैंने इसे डाला है। इसी के साथ में हम कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और नमक डालेंगे हम हमारे टेस्ट के हिसाब से। अब हम इसको कैबेज मसालों को कैबेज के साथ में मिक्स कर लेंगे। अच्छे तरीके से हम इसे ऊपर नीचे ऐसे चलाएँगे ताकि मसाले जो हैं वो इवनली कैबेज को कोट हो जाए। अब हम इसको ढक के पकाएँगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। लगभग एक पाँच से सात मिनट हम इसे ढक के पकाएँगे। यहाँ पे बीच में हम एक दो बार ढक्कन निकाल के इसे देख लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। यहाँ पे नमक डालने के बाद में कैबेज जो है वो पानी छोड़ता है, तो उसी पानी में हमारे कैबेज जो है अच्छे तरीके से पक गए हैं। यहाँ पे आलू भी इसमें अच्छे तरीके से गल गए हैं और ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। इसे थोड़ा सा हम एक मिनट के लिए ऐसे चलाएंगे। बहुत ही आसानी से बन जाती है, बहुत ही जल्दी बन जाती है, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। तो आप सुबह में बच्चों के टिफ़िन में भी आसानी से बना के इसे दे सकते हैं। और अब हम फाइनली इसे गार्निश करेंगे कटे हुए हरे धनिए के साथ में। और ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है। आप भी इसे ज़रूर एक बार बनाएं और अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।